दोस्तों, इधर ipl 2024 के सीजन में एक से बढ़कर एक रोमांचक मुकाबले डेली खेले जा रहे हैं, तो वहीं पर दूसरी तरफ कप्तान रोहित शर्मा और बीसीसीआई ने मिलकर T20 world cup 2024 के लिए 100% भारतीय टीम कंफर्म कर दी है। जी हां दोस्तों, बीसीसीआई ने उन सभी खिलाड़ियों का नाम कंफर्म कर दिया है जो T20 world cup 2024 के लिए वेस्ट इंडीज दौरे पर जाएंगे। बीसीसीआई ने T20 world cup 2024 के लिए भारतीय टीम में सिर्फ और सिर्फ विस्फोटक बल्लेबाजों और घातक गेंदबाजी करने वाले खिलाड़ियों को ही स्क्वाड में मौका दिया है। आप लोगों को बता दें कि ipl के सीजन में जिस जिस खिलाड़ी ने ताबड़तोड़ रन बरसाए और खतरनाक गेंदबाजी का रोमांच दिखाया है, उन्हें ही भारतीय स्क्वाड में खेलने का मौका मिला है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, वर्ल्ड कप 2024 के लिए किन किन खतरनाक खिलाड़ियों को भारतीय टीम में शामिल किया है, कौन से वो युवा बल्लेबाज और गेंदबाज होंगे जो कि T20 world cup के दौरे पर जाएंगे। तो दोस्तों, इसी के साथ आपको ये भी बताएंगे कि T20 world cup कब और कहां खेला जाएगा। तमाम सारी जानकारी आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि हमारी भारतीय टीम इस बार T20 world cup जीतकर भारत वापस लौटे, तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो दोस्तों, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि बीसीसीआई ने काफी समय पहले ये बात बिल्कुल क्लियर कर दी थी कि रोहित शर्मा ही T20 world cup में भारतीय टीम की कप्तानी करेंगे, जबकि हार्दिक पांड्या वाइस कप्तान के रूप में टीम में शामिल किए जाएंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि T20 world cup 2024 की शुरुआत 1 जून से होगी और ये पूरा कार्यक्रम 29 जून तक चलेगा। इस टूर्नामेंट में टीम्स को 4 ग्रुप्स में बांटा गया है। भारतीय टीम ग्रुप ए में है। आपको बता दें कि इस ग्रुप में भारत के साथ पाकिस्तान, आयरलैंड, कनाडा और यूनाइटेड स्टेट्स जैसी टीमें हैं। एक और महत्वपूर्ण जानकारी आपको बता ही देते हैं, भारत और पाकिस्तान का महामुकाबला 9 जून को खेला जाएगा। और इसी के साथ T20 world cup 2024 का टूर्नामेंट यूनाइटेड स्टेट्स और वेस्ट इंडीज के मैदानों पर खेला जाएगा। इस टूर्नामेंट में टोटल 20 टीमें भाग लेंगी। आपकी जानकारी के लिए ये भी बता दें कि भारतीय टीम सिर्फ एक बार अभी तक T20 world cup जीत पाई है। साल 2007 में पहली बार भारत ने T20 world cup का खिताब अपने नाम किया था। इससे पहले जब साल 2022 में T20 world cup खेला गया था तो भारतीय टीम सेमीफाइनल में हार गई थी।
अब दोस्तों, सभी गलतियों को भुलाकर भारतीय टीम एक बार फिर से धुआंधार खिलाड़ियों के साथ T20 world cup के दौरे में जाने वाली है। तो आइए दोस्तों, बिना कोई वक्त गवाए आपको बताते हैं कि बीसीसीआई ने T20 world cup 2024 के लिए किन किन खतरनाक खिलाड़ियों को अपनी टीम में शामिल किया है। भारतीय टीम में ऐसे ऐसे खतरनाक और भूखे शेरों को शामिल किया है, जिसे देखकर पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका समेत कई टीमों में हड़कंप मच गया है। तो दोस्तों, पहले खिलाड़ी के तौर पर नाम आता है विस्फोटक ओपनर बल्लेबाज रोहित शर्मा। जी हाँ दोस्तों, रोहित शर्मा भारतीय टीम के कप्तान भी होंगे। इनके ऊपर पूरी ज़िम्मेदारी होगी कि किन खिलाड़ियों को प्लेइंग इलेवन में मौका दिया जाए। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि रोहित शर्मा इससे पहले जो वनडे वर्ल्ड कप खेला गया था, उनमें उन्होंने कप्तानी करते हुए लगातार 10 मुकाबले जीते थे। हालाँकि फाइनल मुकाबले में भारत को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा था। लेकिन दोस्तों, रोहित शर्मा भारतीय टीम के सफल कप्तानों में से एक हैं और आईपीएल में भी मुंबई इंडियंस की तरफ़ से कप्तानी करते हुए उन्होंने मुंबई इंडियंस को पाँच बार आईपीएल का खिताब जितवाया था। रोहित शर्मा की बल्लेबाजी तो पूछो ही मत, आईपीएल में इनकी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी का नज़ारा तो आप सभी भरपूर देख ही चुके हैं। पावर प्ले में इनका अटैकिंग अप्रोच बहुत ही कमाल का रहता है। जबकि दोस्तों, इसके बाद रोहित शर्मा के साथ ओपनिंग के लिए दो विस्फोटक खिलाड़ियों को टीम में शामिल किया गया है, जिसमें पहला नाम दूसरे खिलाड़ी के तौर पर यशस्वी जायसवाल का आता है। इससे पहले जब यशस्वी जायसवाल ने इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज़ खेली थी तो वहाँ पर बहुत ही खतरनाक और विस्फोटक बल्लेबाजी की थी। जायसवाल एक युवा बल्लेबाज हैं और उनकी अटैकिंग बल्लेबाजी से हर कोई प्रभावित हुआ है। आपको बता दें कि जब यशस्वी जायसवाल की फॉर्म खराब हो रही थी तो उन्होंने अपने आप को बैक करते हुए मुंबई इंडियंस के खिलाफ एक शानदार शतक जड़ा था। तो दोस्तों, यशस्वी जायसवाल के साथ तीसरे खिलाड़ी के तौर पर शुभमन गिल को मौका मिला है। शुभमन गिल एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो तीनों फॉर्मेट्स में काफ़ी शानदार प्रदर्शन करते हैं। लेकिन इसके बावजूद भी रोहित शर्मा के साथ यशस्वी जायसवाल का नाम सबसे पहले आता है। जबकि दोस्तों, इसके बाद चौथे खिलाड़ी के तौर पर विराट कोहली को भारतीय टीम में मौका मिल गया है। कोहली तीनों फॉर्मेट्स में भारतीय टीम के बेताज बादशाह हैं। इससे पहले जब साल 2022 में T20 world cup खेला गया था तो पाकिस्तान के खिलाफ खेली गई 82 रन की तूफानी पारी तो कौन भूल सकता है। आईपीएल में भी कोहली का प्रदर्शन टॉप लेवल का है। टी ट्वेंटी में कोहली का स्ट्राइक रेट 170 के ऊपर का है।
जैसे कि आप जानते हैं कि भरी भरी टीमों के सामने जब भी भारतीय टीम संकट में पड़ती है तो कोहली अकेले के दम पर मैच पलट देते हैं। वहीं दोस्तों, इसके बाद पांचवें खिलाड़ी के तौर पर टी ट्वेंटी फॉर्मेट के सबसे ज्यादा खतरनाक बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव को शामिल किया गया है। चाहे किसी को मौका मिले या ना मिले, लेकिन टी ट्वेंटी फॉर्मेट में सूर्य कुमार यादव को तो कोई भूल नहीं सकता। मिस्टर 360 के नाम से प्रसिद्ध सूर्य कुमार यादव टी ट्वेंटी फॉर्मेट में भारत के लिए चार शतक जड़ चुके हैं। इनकी काबिलियत पर तो किसी को कोई संदेह नहीं है। जबकि दोस्तों, इसके बाद छठे खिलाड़ी के तौर पर सबसे बेस्ट फिनिशर बल्लेबाज रिंकू सिंह को भारतीय टीम में मौका मिल चुका है। अफगानिस्तान के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में रिंकू सिंह ने बहुत ही ताबड़तोड़ प्रदर्शन किया था। आईपीएल में भी केकेआर की तरफ से खेलते हुए रिंकू सिंह ने इस सीजन में काफी बढ़िया परफॉर्मेंस दिखाई है। इसके बाद दोस्तों, विकेट कीपिंग की जिम्मेदारी के लिए सातवें और आठवें खिलाड़ी के तौर पर ऋषभ पंत और संजू सैमसन को स्क्वाड में शामिल किया गया है। दोनों ही खिलाड़ियों का आईपीएल के टूर्नामेंट में प्रदर्शन लाजवाब रहा है। ऋषभ पंत ने काफी समय बाद टी ट्वेंटी में वापसी की थी, लेकिन उन्होंने अपनी बल्लेबाजी से सबको दिखा दिया है कि वो T20 world cup के लिए भी पूरी तरह से तैयार हैं, जबकि उनके कंपेयर में संजू सैमसन भी काफी खतरनाक खिलाड़ी हैं। तो वहीं पर दोस्तों, ऑलराउंडर के तौर पर हार्दिक पांड्या और शिवम दुबे को भारतीय टीम में शामिल किया गया है। शिवम दुबे तो चेन्नई की तरफ से खेलते हुए आईपीएल में रनों की बौछार कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों हार्दिक पांड्या की फॉर्म को लेकर काफी ज्यादा सवाल उठाए जा रहे हैं, क्योंकि हार्दिक पांड्या से जैसी उम्मीद की जा रही थी उस तरह से हार्दिक पांड्या नहीं खेल पाए हैं। लेकिन दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि हार्दिक पांड्या एक मैच विनर खिलाड़ी हैं। सेमीफाइनल में इंग्लैंड के खिलाफ साल 2022 में अकेले के दम पर हार्दिक पांड्या ने गेम को पलट दिया था। जबकि दोस्तों, इसके बाद स्पिन गेंदबाजी के लिए रविंद्र जडेजा, यूजी चहल और कुलदीप यादव को भारतीय टीम में मौका मिल चुका है। कुलचा जोड़ी एक बार फिर से वर्ल्ड कप खेलने जा रही है और जडेजा तो कितने खतरनाक स्पिनर हैं, ये बात तो आप सभी को पता ही है। कुलदीप और चहल की जोड़ी किसी भी टीम को पूरी तरह से मात दे सकती है। जबकि दोस्तों, वहीं पर तेज गेंदबाजी को मजबूत बनाने के लिए यॉर्कर किंग जसप्रीत बुमराह और रफ्तार के सौदागर मोहम्मद सिराज और पाजी अर्शदीप सिंह को भारतीय टीम में मौका मिला है। तो दोस्तों, ये रहा भारतीय टीम का स्क्वाड जो कि T20 world cup 2024 में आपको खेलता हुआ नजर आने वाला है। तो दोस्तों, आप सभी को क्या लगता है कि कौन से नए खिलाड़ियों को इस स्क्वाड में बीसीसीआई को मौका देना चाहिए था और कौन से खिलाड़ियों को मौका नहीं देना चाहिए था? आप अपने विचार हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई खबर के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद और जय हिंद।